हम बात करने जा रहे हैं फ्लो ऑफ लिक्विड में, उसमें हमने पहले से बता रखा है कि स्ट्रीम, आइडियल लिक्विड क्या होता है। यानी हम वैसे लिक्विड के बारे में बात करेंगे जो इनकम्प्रेसिबल हो और नॉन विस्कस हो, ये बताया जा चुका है आपको। फिर कहा गया कि अगर किसी फ्लो में सभी पार्टिकल्स लिक्विड के एक ही लाइन में जाते हैं तो वो स्ट्रीमलाइन फ्लो होता है, अगर जिगजैग मोशन करते हैं तो टर्बुलेंट फ्लो कहलाता है। ठीक है, इसके बाद आता है ये Viscosity क्या होती है। एक प्रॉपर्टी होती है, अगर हम एक पानी बाल्टी में ले लें और उसको, मैं लिक्विड की बात कर रहा हूँ, एक एग्जाम्पल पानी का दे रहा हूँ, लिक्विड मतलब हम शहद भी ले सकते हैं उसमें, ठीक है। अगर बाल्टी में पानी ले लें और बड़ी तेज़ से ऐसे ऐसे इसको घुमाएं हाथ से, बाल्टी को नहीं, हाथ से पानी को घुमाएं, तो देखते हैं पानी ऐसे ऐसे घूमने लगता है और थोड़ी देर बाद हम देखते हैं कि वो पानी घूमते घूमते उसकी स्पीड कम हो जाती है और रुक जाता है। इसका मतलब कुछ तो हमको लग रहा है कि लिक्विड के अंदर कुछ ऐसी चीज़ है जो उसको रोक रही है, हम तो रोक नहीं रहे। तो लिक्विड के लेयर्स के बीच में एक फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है और हर लेयर दूसरी लेयर को रोकने का प्रयास करती है। और वैसे भी हर आगे बढ़ने वाला पीछे वाले को रोकने का प्रयास करता है। आप अगर कह दीजिए एपी सर कैसे करेगा, बिल्कुल बेकार है मास्टर, उनको तो Physics आती ही नहीं। क्यों? तो अगर कोई किसी की बुराई कर दे, ठीक है, तो ये समझ लीजिए Physics कहती है कि वो थोड़ा सा लेवल में है। साइंस कहती है, मैं नहीं कहता हूँ, साइंस कहती है कि अगर कहीं अपोजिशन हो रहा है यानी आप टॉप में हैं, अदरवाइज अगर कहीं वो होंगे कोई हम जानते नहीं उनको। ये तो हर आगे बढ़ने वाला जो व्यक्ति होता है वो पीछे वाले को रोकने का प्रयास करता है। वह व्यक्ति की बात करता हूँ। यहाँ पर इस प्रॉपर्टी को कहते हैं Viscosity. यानी Viscosity का मतलब होता है कि ऊपर की Viscosity की बात हो रही है, मतलब ऊपर वाली लेयर की वेलोसिटी ज़्यादा होगी, उसके नीचे लेयर जाएंगे थोड़ी सी कम होगी, उसके नीचे लेयर जाएंगे थोड़ी और कम होगी, उसके नीचे जाएंगे थोड़ी और कम होगी। इस प्रकार से बिल्कुल अगर नीचे जाएंगे तो हो सकता है उसकी मिनिमम वेलोसिटी हो जाए या जीरो वेलोसिटी हो सकती है। अगर आप नदी की बात करें तो ये आपकी मैक्सिमम वेलोसिटी ऊपर वाले की होगी, मैक्सिमम वेलोसिटी होगी, और ये मिनिमम या इसको कहेंगे जीरो वेलोसिटी, जीरो वेलोसिटी। तो अगर हम डेफिनेशन कहें तो आप कहेंगे कि भाई ये लिक्विड की ऐसी प्रॉपर्टी जिसमें हर लेयर दूसरे के लेयर के मोशन को अपोज करती है। तो लिखिएगा the property of the liquid The property of the liquid by virtue of which, by virtue of which मतलब जिसके कारण, by virtue of which it opposes, it opposes the relative motion, the relative motion between the two adjacent layers, between the two adjacent layer is known as viscosity, is known as viscosity. इसी को viscosity कहते हैं। ये प्रॉपर्टी उस liquid की होती है। जो liquid जितने गाढ़े होते हैं, जितने मोटे होते हैं, जिनकी डेंसिटी ज़्यादा होती है, वे ज़्यादा ही प्रॉपर्टी करते हैं, ठीक है। और जो जितने पतले liquid होते हैं, ठीक है, यानी पतले पतले वाले जो लोग बेचारे होते हैं वो एक दूसरे की पैर नहीं खींचते हैं, और जितने मोटे लोग, मोटे वो वाले लोग नहीं, ऐसे मोटे वाले लोग होते हैं, वे ज़्यादा एक दूसरे के पैर खींचते हैं। ये साइंस कहती है, मैं नहीं कह रहा हूँ। अब लिखिए velocityGradient, velocityGradient, ये डायग्राम बनाना चाहो बना लो, कि ये जानने के लिए और कोई मतलब नहीं इसका है, ठीक है। velocityGradient, देखो ग्रेडियंट जो वर्ड होता है ना, वो आपने पढ़ा होगा स्लोप ऑफ द लाइन में ग्रेडियंट वर्ड किया है। स्लोप ऑफ द लाइन पढ़ी है ना कोऑर्डिनेट में, तो वहाँ स्लोप ऑफ द लाइन जब आप निकालते थे तो आप करते थे m is equal to Y two minus Y one upon X two minus X one, या आप टेन थीटा भी लिखते थे, है ना, परपेंडिकुलर अपॉन बेस लिखते थे आप। तो स्लोप का मतलब ये होता है, कौन कहता है क्या है, एल्टीट्यूड अपॉन बेस। <laughs> देखो ऐसा है ना कि बात वही मैं कह रहा हूं, क्या बोला उन्होंने, <laughs> ठीक है, हो सकता है वो भी सही हो सकते हैं, हम भी सही हो सकते हैं। अगर मैं कहूँ मैं नहीं वो गलत है, तो अभी हमने कहा कि अगर मैं सामने वाले को गलत कहता हूँ तो वो इसका मतलब वो लेवल में है, <laughs> इसलिए उनकी बात हम नहीं कहेंगे। चल, साइड अपोजिट अगर आप कहते हो, किसके अपोजिट भाई ये बताइए। <laughs> आप, आप कहेंगे साहब ये बताइए साइड अपोजिट तो ये भी इसके है अपोजिट, इस, इसमें, इसमें ये अपोजिट साइड है कि नहीं है, इसके अपोजिट है, इसके अपोजिट है कि नहीं है? अरे इस, ये इस, इस, इसके अपोजिट ही है ना, तो मैं राइट एंगल ट्रायंगल की बात भी कहाँ से है? परपेंडिकुलर बोला तो राइट एंगल ट्रायंगल भी प्रूफ हो गया ना उससे। अगर मैं परपेंडिकुलर, आप उनसे बात करते हैं जो आप साइड अपोजिट बोलते हैं, ये तो किसी भी ट्रायंगल में हो सकता है, किसी भी एंगल के सामने हो सकता है। इसमें ये कैसे, ये कैसे सिद्ध हुआ कि राइट एंगल ट्रायंगल में है? अब वो कहेंगे टेन थीटा में हो गया, तो टेन थीटा में आप साइड अपोजिट लिख रहे हो तो वहाँ राइट एंगल ट्रायंगल थोड़ी लिख रहे हो, लेकिन परपेंडिकुलर सिद्ध कर देता है कि you are talking about right angle triangle. चलिए वो जो सही कह रही होंगी वही बात मानिए, हम ये नहीं कह रहे हैं क्योंकि एम वहाँ उनका भी वही है। खैर हमें स्लोप से मतलब नहीं है, स्लोप से मतलब ये होता है कि P के साथ B कितना चेंज हो रहा है या B के साथ P कितना चेंज हो रहा है, ये स्लोप बताता है, ठीक है। तो एक्चुअली में ग्रेडियंट का मतलब होता है कि दूरी के साथ जो चीज़ चेंज होती है, डिस्टेंस के साथ, मतलब rate of change of anything with respect to distance. जैसे अगर आप इस पेन को गर्म करें, पेन तो प्लास्टिक का है पिघल जाएगा, अगर ये मेटल का होता है इसको गर्म करें तो ये धीरे धीरे यहाँ पर हीट होता जाएगा, लेकिन जो एंड आप हीट कर रहे हो वो ज़्यादा हीटेड होगा, उससे कम में कम हीट, कम हीट, कम हीट, तो डिस्टेंस के साथ साथ टेम्परेचर डाउन होता जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि the change in temperature with respect to distance है टेम्परेचर ग्रेडियंट है। अगर मैं वाटर लेयर की बात करूं किसी नदी में, तो आप देखेंगे नीचे की जो लेयर होती है उसकी वेलोसिटी बहुत मिनिमम होती है, जीरो होती है, और जैसे जैसे ऊपर जाएंगे वेलोसिटी ऑफ फ्लो उसका बढ़ता जाता है। तो हम कहते हैं डिस्टेंस के साथ जो rate of flow of liquid है उसी को कहेंगे हम velocityGradient. तो लिख लीजिएगा, velocityGradient की अगर डेफिनेशन लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं the rate of flow, the rate of change of velocity, the rate of change of velocity with distance, the rate of change of velocity. अब हम ऑफ लिक्विड नहीं बोल रहे हैं क्योंकि ये एयर भी हो सकती है, फ्लूइड के लिए भी हो सकता है। The rate of change of velocity with distance perpendicular to the direction of flow, perpendicular to the direction of flow, perpendicular to the direction of flow is known as velocityGradient, is known as velocityGradient. यहाँ कंडीशन लगी है perpendicular to the direction of flow की बात हो रही है। देखिए जैसे, अ, अगर हम मान लें एक नदी है और ये इसकी, ये ग्राउंड है नदी का, ये बेस मान सकते हैं नदी का, ये मैं रिवर मान रहा हूँ, और इसके मान लेते हैं ये जेड हाइट है, अब चूंकि वर्टिकल हाइट इसलिए मैं जेड ले रहा हूँ, और इधर जो है ये जो वेलोसिटी ऑफ फ्लो है वी एक्स है, किसी लेयर की वेलोसिटी वी एक्स है। अब देखो जो हम डिस्टेंस ले रहे हैं वो फ्लो के परपेंडिकुलर ले रहे हैं, और थोड़ा सा और ऊपर गए लेयर में तो वेलोसिटी थोड़ी बढ़ गई, V x plus delta V x, और इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो डेल्टा जेड है। तो उन्होंने क्या कहा कि जो velocityGradient होता है, velocityGradient वो होता है delta V x upon delta Z. तो इस प्रकार से हम लिख सकते हैं। जेड एक्स वाई आपका एजम्पशन है, आप जो एज्यूम करना चाहे करा दें। तो rate of change of velocity with respect to distance, और डायरेक्शन क्या होनी चाहिए, perpendicular to the direction of flow, उसको हम कहते हैं velocityGradient. अब देखिए coefficient of viscosity, coefficient of viscosity जरा समझने की कोशिश करिएगा। लैंग्वेज आप जो हम बोलते जाएंगे वही तरीके से लिखना है अपनी भाषा में बाद में, जरा समझिएगा। मैं फिर इसी चीज़ को लेने जा रहा हूँ। ये हमारी नहर का बेस है और ये इसकी एक लेयर है और इसकी वेलोसिटी we x है, और इसी लेयर से जुड़ी हुई दूसरी लेयर इसके ऊपर फ्लो हो रही है, दूसरी लेयर ऐसे फ्लो हो रही है और उसकी वेलोसिटी है V x plus delta V x. इसलिए देखिए ये आपस में कांटेक्ट में लेयर है, ठीक है। तो कांटेक्ट में हो ही रहा है कि ऊपर की लेयर जो है ना एफ फोर्स से आगे बढ़ रही है तो नीचे की लेयर को उसी फोर्स से पीछे धक्का मार रही है। इसको हम कह सकते हैं फ्रिक्शनल फोर्स कह सकते हैं, या हम इसको विस्कस फोर्स भी कह सकते हैं। ये एक्चुअली में एफ जो यहाँ पर है वो विस्कस फोर्स है। वही फ्रिक्शन जो वहाँ सॉलिड के जो सरफेस के बीच में लगता था वही यहाँ पर विस्कस फोर्स है। तो एफ यहाँ पर विस्कस फोर्स है।
तो कहते हैं ये विस्कस फोर्स किन किन बातों पर डिपेंड करता है। एक तो विस्कस फोर्स प्रोपोर्शनेट होता है to the area of the contact layer, यानी जितना area of the layer contact में रहेगा उतना ज़्यादा विस्कस फोर्स होगा। जैसे फ्रिक-, जैसे फ्रिक्शन में आप पढ़ते हैं कि भाई एक पहिया है, पहिए पे फ्रिक्शन कम लगता है, क्यों? क्योंकि पहिए का बहुत छोटा सा पार्ट जो है वो अर्थ के कांटेक्ट में रहता है, वैसे यहाँ भी होगा। और दूसरी बात ये एफ प्रोपोर्शनेट होता है, अ, delta V X upon delta Z, मतलब velocityGradient की। ये जेड हमने माना है और ये हमने डेल्टा जेड माना है। अब जब इसको लिखेंगे तो velocityGradient को पहले एक्सप्लेन करेंगे आप। आप लिखेंगे viscous force is proportionate to the velocityGradient, तो आपको velocityGradient को एक्सप्लेन करना पड़ेगा, ठीक है। तो दोनों इक्वेशंस को अगर मिला दें by equation 1 and 2, F proportionate A into delta V X upon delta Z. तो जब एफ इज इक्वल टू लिखते हैं तो एक कांस्टेंट आता है ईटा, ईटा, ईटा मारने वाला नहीं, eta into A into delta V X upon delta Z. अब यहाँ पर जो एफ है ना उसके दो डायरेक्शन है, ऊपर की लेयर ऊपर भागती है, नीचे की लेयर को पीछे धक्का मारती है, तो इसलिए ये यहाँ पर प्लस माइनस लिखा जाता है। प्लस माइनस से और कोई लॉजिक नहीं है, लॉजिक ये है कि इसमें दो डायरेक्शन होती है इसलिए प्लस माइनस लिखा जाता है। तो आप लिखेंगे here eta is a constant, eta is a constant known as coefficient of viscosity, इसको हम कोफिशिएंट ऑफ viscosity कहते हैं। अगर हम यहाँ इसकी डेफिनेशन लिखना चाहें, मतलब हम डेफिनेशन ऑफ ईटा बनाना चाहें कि भाई इसकी डेफिनेशन बताओ क्या होगी जाकर के, तो आपको साफ साफ मालूम जो कोई डेफिनेशन आप बनाते हैं तो ये अपान में लेके जाकर के इसको 1 बनाते हैं, तो ईटा का फार्मूला यहाँ से क्या बनेगा, plus minus F upon A into delta V X upon delta Z, ये बनेगा फार्मूला इसका। तो ए को आप मान लेंगे, अगर एफ मान लें, इफ ए मान लें 1 मीटर स्क्वायर और delta V X upon delta Z को मान लें वन, वन मानो मीटर स्क्वायर ना लिखूं क्योंकि सेंटीमीटर भी हो सकता है ना, 1 मान लें, देन ईटा क्या हो जाएगा, प्लस माइनस एफ हो जाएगा। तो अगर हमसे डेफिनेशन कही जाए तो हम कह सकते हैं एक्चुअली में जो कोफिशिएंट ऑफ viscosity होती है ना वो विस्कस फोर्स के बराबर होती है, जो कि दो लेयर के बीच में काम करती है, जबकि लेयर के बीच का जो एरिया ऑफ कांटेक्ट है वो 1 हो और velocityGradient भी 1 हो, कह सकते हैं हम। तो लिख लीजिएगा इसमें, लिखिए the coefficient of viscosity, the coefficient of viscosity of a liquid of a liquid is defined as the coefficient of viscosity of a liquid is defined as the viscous force per unit area, the viscous force per unit area of contact, the viscous force per unit area of contact between two layers, between two layers <clears throat> having a unit velocity gradient between them, having the unit velocity gradient between them. अच्छा, अगर मैं कहूँ भाई इसकी यूनिट बताओ और इसकी डायमेंशन बताओ, आपको याद होगा जब डायमेंशन पढ़ाई गई थी तो वहाँ बताया गया था कि बहुत सारे ऐसे फार्मूले हैं जो कि अभी दादा बाबा बाद में आएंगे वो, ठीक है। तो देखिए अगर मैं, अ, unit and dimension of eta लिखता हूँ तो देखिए ईटा इज इक्वल टू लिख देता हूँ मैं, एफ ऊपर लिखा हुआ है, एफ की यूनिट हो गई न्यूटन अपान ए नीचे लिखा हुआ है, इसकी ए हो गई मीटर स्क्वायर। और देखिए ये आपका delta V x metre per second, तो मीटर पर सेकेंड और अपान वाला जेड ऊपर चला जाएगा तो ऊपर मीटर हो जाएगा, <clears throat> एक मीटर से मीटर कट गया तो newton per metre square, newton second per metre square, newton second per metre square कह सकता हूं मैं। नहीं, लग तो बड़ा अजीब टाइप का ये रहा, रहा होगा। अब चूंकि जैसे जहां शिफ्ट हुआ हमने शिफ्ट कर दिया। <clears throat> दे, देखो देखो देखो, एफ की न्यूटन हो गई, ए की क्या हो गई, मीटर स्क्वायर हो गई, वेलोसिटी की क्या हो गई, मीटर पर सेकेंड हो गई, और जो डेल्टा जेड है उसको ऊपर शिफ्ट कर दिया, डिनोमिनेटर में है डेल्टा, इसको हमने जेड को ऊपर कर दिया तो मीटर लिख दिया, एक मीटर से मीटर काट दिया तो newton second per metre square. देखिए आप यहीं पर जाकर रोक सकते हैं, मतलब इसको अलग अलग लिख कर रोक दीजिएगा। अच्छा, अगर मैं डायमेंशन की बात करूं तो न्यूटन की डायमेंशन क्या होती है, M L T inverse two into second के टी और एम स्क्वायर के एल स्क्वायर। तो इसकी डायमेंशन मेरे हिसाब से M L inverse one T inverse one लिखनी चाहिए। अब मैं चीटिंग कर लेता हूँ, मतलब देख लेता हूँ क्या आ रहा है। अरे वाह, यानी कि अगर मैं इसको इसके हिसाब से करूं तो इसकी डेफिनेशन, ये भी डायमेंशन यूनिट निकल रही है केजी पर मीटर सेकेंड कह सकते हैं हम। अगर मैं इससे देखूं तो KG per metre second. Another unit इसकी एक पॉइंट्स कही जाती है, नोट लिख लीजिएगा, note, another unit of eta poise होती है, P O I S E, poise. और वन पॉइज जो है one upon ten K G per metre second होता है, यानी जो आप एसआई यूनिट होती है उसका वन अपान टेन ये वन पॉइज होता है। अच्छा, अगर टेम्परेचर राइज कर दें तो what will be the effect on the viscosity. यानी अगर मैं आपसे पूछूं एक छोटा सा क्वेश्चन, हाँ, कि, कि what is the effect of effect of temperature on viscosity, तो आप कहेंगे भाई ऐसा है कि जब हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर क्या करेगा, मॉलिक्यूल को दूर दूर करेगा, स्पेसिंग हो जाएगी। तो ये यूँ कहिए कि वो जो लिक्विड की जो जो कंसंट्रेशन है, जो गाढ़ापन है उसका, वो कम हो जाएगा, वो पतला हो जाएगा लिक्विड, तो यानी कि उसका विस्कस फोर्स अपने आप बहुत जल्दी से कम हो जाएगा। ठीक है, अच्छा अब लिखिए ज़रा बहुत ध्यान से, terminal velocity. Terminal velocity बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, बहुत समझने वाला है। Terminal velocity, देखो जरा एक छोटा सा कंसेप्ट समझिएगा। ऊपर से कोई भी नीचे गिरा, प्लेन से फांद गया वो, और पैरासूट लेके फांद गया, ठीक है। अब नीचे गिरा तो बताया जाता है जैसे इसको नीचे आएगा उसका उसका स्पीड बढ़ती जाएगी because of its weight, speed G की वजह से स्पीड बढ़ती जाएगी, ठीक है। अब रास्ते में उसका पैरासूट खुल गया, ऊपर वाले ने चाहा तो खुल गया, ऊपर वाला नहीं चाहता तो नहीं खुलता, लोगों का नहीं खुलता, खुलता है तो फट जाता है, भले मजबूत हो, लेकिन वो डिपेंड करता है ऊपर वाला। खैर खुल गया, ऊपर वाला चाह रहा था। पैरासूट ने क्या किया, उसको ऊपर की ओर अपथ्रस्ट फोर्स लगाया, तब भी वो बॉडी नीचे आ रही है। देखिए पैरासूट ऊपर फोर्स लगा रहा है और बॉडी नीचे की ओर वेट की वजह से नीचे बढ़ती जा रही है। जैसे जैसे बॉडी नीचे आती जा रही, पैरासूट का फोर्स बढ़ता जा रहा है।
एक ऐसी स्टेज आएगी कि आपका वेट और आपके ऊपर लगने वाला अपथ्रस्ट फोर्स इक्वल हो जाएगा। उस कंडीशन में बॉडी एक कांस्टेंट वेलोसिटी से नीचे गिरती है, इसी को कहते हैं terminal velocity. अगर हम बहुत ही मतलब, बहुत, मतलब बहुत शॉर्ट में इसकी डेफिनेशन कहें तो आप कहेंगे कि that velocity in the downward direction in which acceleration is zero, ऐसी वेलोसिटी जिसमें बॉडी में एक्सेलरेशन ना हो रहा हो उसको हम कहेंगे terminal velocity कह सकते हैं। तो लिखिएगा, when, if, when a body, when a body falls in viscous medium, अब विस्कस मीडियम में अपने आप एयर भी आ गई और विस्कस मीडियम अपने आप लिक्विड भी आ गया। When a body falls in viscous medium then due to its weight its velocity increases, and due to its weight its velocity increases, and the viscous force opposes its motion, and viscous force of the medium, अब मीडियम हमने बताया एयर का भी हो सकता है लिक्विड का भी हो सकता है, and the viscous force of the medium opposes its motion and a stage is reached, एक ऐसी स्टेज पहुंचती है, a stage, a stage is reached when the opposite, when the opposing viscous force, when the opposing viscous force becomes equal to the effective force, effective force या effective downward force लिख दो, effective downward force, then the body moves with the constant velocity, then the body moves with the constant velocity called terminal velocity. इसी को हम terminal velocity कहते हैं। इसको स्मॉल we से डिनोट कर लीजिएगा, <clears throat> स्मॉल we से डिनोट कर लीजिएगा। अब अगला लिखिए Stokes law. Stokes law, देखिए स्टोक का नियम क्या है, तो ध्यान से समझिएगा। स्टोक्स साहब ने कहा अगर किसी विस्कस मीडियम में कोई बॉडी terminal velocity से गिर रही है तो उस पर एक विस्कस फोर्स लगता है, लगता तो ही है। तो उन्होंने कहा अगर कोई स्फेरिकल बॉडी है, कोई बॉल है, मतलब उन्होंने जानबूझ के बॉडी कौन सी ली है, स्फेरिकल। अगर किसी विस्कस मीडियम में terminal velocity से गिर रही है तो उस पर लगने वाला जो विस्कस फोर्स होता है वो एफ, वो होता है six pi eta R V. ये उन्होंने फॉर्मूला दिया था। तो लिखिएगा पहले कहानी। According to Stokes, according to Stokes, if a small sphere of radius small r, if a small sphere of radius r is moving, is moving <clears throat> with a terminal velocity v, with a terminal velocity v, v in a homogeneous, in a homogeneous medium, in a homogeneous medium, then the viscous force acting on the body, on the sphere, then the viscous force acting on the sphere is given by F is equal to 6 pi eta RV. <clears throat> अब आप कहेंगे फॉर्मूला आया कहाँ से, वो तो स्टोक्स जाने, बता के चले गए, हमसे बोले पढ़ा देना। नहीं नहीं, हमें पता है। ये फार्मूला देखो प्रूफ कैसे किया गया। ये डायरेक्ट फार्मूला दिया था उन्होंने। उन्होंने कहा था एक्चुअली जो फोर्स लगता है ना वो किस पर डिपेंड करता है, रेडियस पर डिपेंड करता है। किस पर करता है, वी पर डिपेंड करता है और viscosity पे करता है। यानी एफ डिपेंड करता है ईटा पर, आर पर और वी पर, और इनकी पावर ए बी सी करके हम डायमेंशन मेथड से इसको प्रूफ करेंगे। याद है आपको, डायमेंशन मेथड से आप कुछ रिलेशन प्रूफ किया करते थे, तो डायमेंशन मेथड से इसको प्रूफ किया जाएगा, ठीक है। और वी और उसकी पावर ए बी सी याद है ना आपको? हाँ, तो दोनों तरफ आप डायमेंशन रखेंगे, ए बी सी की वैल्यू निकालेंगे और रख देंगे, और कांस्टेंट जो लिखेंगे वो सिक्स पाई लिखेंगे। ये स्टोक्स का नियम है। अब लिखिए कैलकुलेशन ऑफ terminal velocity. अब हम terminal velocity, terminal velocity निकालने जा रहे हैं। Calculation of terminal velocity, calculation of terminal velocity.
जरा देखिए ध्यान से, हमने कहा कि एक स्फेयर है, चूंकि हमको Stokes law यहाँ यूज़ करना है इसलिए स्फेयर ही मानना पड़ेगा। एक स्फेयर है और ये बॉल मान लेते हैं, इसका जो डेंसिटी है वो रो है, <clears throat> ठीक है, ये स्फेयर की डेंसिटी रो है और स्फेयर की जो रेडियस है वो आर है। और किसी भी मीडियम में, मैं ये विस्कस मीडियम ले, ले लेता हूँ, ये एक विस्कस मीडियम है, एक लिक्विड है, कुछ भी हो सकता है, एक विस्कस मीडियम में ये गिर रहा है और ये terminal velocity से गिर रहा है, ठीक है। तो देखिए पहली बात तो इस पर इसका वेट नीचे की ओर काम करेगा एम जी, यानी वेट ऑफ द बॉल क्या होगा, weight of the ball that is M G. अब चूंकि मास हमको मालूम नहीं है तो मास होता है वॉल्यूम इंटू डेंसिटी, तो volume, volume into density into G, और वॉल्यूम की value four upon three pi R cube होती है, तो ये हो जाएगा, पहले वी लिखा रहने दीजिए, ठीक है। <clears throat> देखिए अब जब ये नीचे लिक्विड में गिरेगा तो लिक्विड क्या करेगा, इस पर एक अपथ्रस्ट फोर्स लगाएगा, तो ये अपथ्रस्ट फोर्स ऊपर क्यों लगेगा, इसको मैं एफ डैश मान लेता हूँ, ठीक है, वो लिक्विड के अंदर ही है, लिक्विड ऊपर तक बना लीजिएगा। Upthrust force acting, upthrust force acting on the ball, on the ball, मैंने एफ डैश मान लिया है। एक्चुअली अपथ्रस्ट फोर्स कितना लगेगा, ये बॉल जितना लिक्विड डिस्प्लेस करेगा, यानी अपथ्रस्ट फोर्स किसके इक्वल होगा, is equal to weight of the liquid. इसको लिख दीजिए, अच्छा, weight of the liquid displaced, जितना ये लिक्विड डिस्प्लेस करेगा उतना ही अपथ्रस्ट फोर्स होगा, ठीक है। कितना लिक्विड करेगा ये डिस्प्लेस, अपने वॉल्यूम के बराबर एक खिसका देगा, तो वॉल्यूम तो रहेगा जितना ये डिस्प्लेस हुआ है, और डेंसिटी किसकी ली जाएगी, वाटर की, लिक्विड की, उसकी मैंने मान ली है सिग्मा, तो V into sigma into G इतना फोर्स लगेगा, ठीक है। तो अच्छा, ये हम मान रहे हैं कि बॉल नीचे की ओर V वेलोसिटी से आ रही है, V बोले तो terminal velocity, ठीक है। तो नेट फोर्स बॉल पे कितना एक्ट कर रहा है, net force acting on the ball, आप अप, आप अपथ्रस्ट को ऐसा करो, इसको वी सिग्मा जी लिख दो, ज़्यादा ठीक रहेगा, वो एफ डैश बार बार लिखना पड़ेगा। तो अपने नेट फोर्स तो लगेगा ही उस पर, फोर्स तो लग ही रहा उस पर, तो नेट फोर्स जो होगा उसको हम कहेंगे एफ मान लेते हैं, तो आएगा V rho g minus V sigma g. और ये स्टोक्स साहब ने कहा कि ये जो फोर्स लगता है वो कितना होता है, six pi eta R V according to Stokes law, ठीक है। तो वी कॉमन, हाँ नहीं वो नहीं कह रहे हैं फोर्स, हाँ एक्सेलरेशन जीरो होगा बॉडी का, लेकिन फोर्स लगेगा उसमें, ठीक है। तो ये आपका V minus sigma minus rho into g होता है, ठीक है। यहाँ लिखेंगे S F is equal to six pi eta R V by Stokes law, by Stokes law, ये स्टोक्स का नियम था। अब देखो यहाँ से अभी हम इसको कैलकुलेट करते हैं, इसको रब करेंगे ज़रा, देखिए डायग्राम तो बना लिया होगा ना। तो देखिए यहाँ से six pi eta R V is equal to, V है volume of the sphere, four upon three pi R cube rho minus sigma into g. तो जब वी की वैल्यू निकालेंगे, देखो पाई से पाई कट जाएगा, डायरेक्ट कर रहा हूँ, टू टू जब यहाँ से आएगा टू बाई नाइन, या कैलकुलेट कर दो, कंफ्यूज ना हो, four pi R cube rho minus sigma into g upon six pi eta R. अब काटो पीटो, देखो ये टू बाई इंटू थ्री भी लिखा है यहाँ पर, ये टू बाई नाइन हो गया, पाई से पाई कट गया, आर से ऊपर आर स्क्वायर बचेगा तो आर स्क्वायर होगा, rho minus sigma into g और अपान ईटा। तो ये आपका terminal velocity का फॉर्मूला हो गया, two upon nine R square rho minus sigma into g upon eta. यानी आप देख रहे हैं terminal velocity is equal to the proportionate to the square of radius, जितना ज़्यादा रेडियस होगा उतनी ज़्यादा terminal velocity उसकी होगी, ठीक है। ज़रा एक चीज़ ध्यान से समझिएगा, ये terminal velocity किसके लिए है? जो बॉडी नीचे की ओर गिर रही है, ठीक है। ये भी तो हो सकता है कोई बॉडी ऊपर की ओर जा रही हो। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर आप एक, एक ग्लास ले लीजिएगा और ग्लास को उल्टा करके पानी के अंदर डिबोगे और ग्लास को सीधा करोगे तो नीचे से एक बुलबुला बनेगा पानी का, ऊपर आएगा हवा का बुलबुला, एयर ड्रॉप जो एयर बबल बनता है ना उसमें, वो ऊपर आता है, तो यानी कि एयर बबल ऊपर आ रहा है, तो terminal velocity उसकी भी तो हो सकती है।
तो अगर वहाँ पर आएगा, अगर बॉडी ऊपर आ रही होगी तो होगा क्यों, क्या ये जो रो माइनस सिग्मा है ना वो उल्टा हो जाएगा बस, मतलब जो, जो नेट फोर्स डाउनवर्ड लग रहा था विस्कस फोर्स, वो नेट फोर्स अपवर्ड हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा थोड़ा सा। ये अब वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स की बात कर रहे हैं, कुछ बातें उसमें बताई थी हमने, ठीक है, उसके बारे में कुछ बताना है। वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स क्या बताया गया था कि भाई कोई आप अगर टंकी ले लीजिएगा पानी की और उसमें कहीं छेद कर दीजिएगा तो उससे लिक्विड बाहर निकलता है, और जिस वेलोसिटी से निकलता है उसी को हम कहते हैं वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स, ठीक है। देखिए तो थोड़ा सा रिमाइंड करिए अपना कॉन्सेप्ट। ये एक टंकी थी पानी की, पानी ने कहिए लिक्विड कह दीजिए, और इसमें ऊपर तक लिक्विड भरा हुआ था, टिक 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 ऐसे लिक्विड भर रहा है, और ये एच हाइट तक इसमें भरा हुआ था, ठीक है। और हमने जो ऊपर की इसकी लेयर थी वहाँ प्रेशर पी था और वहाँ वेलोसिटी कितनी थी, ज़ीरो थी लिक्विड की, पी मतलब एटमॉस्फेरिक प्रेशर था। और हमने ऊपर से एच गहराई पे, स्मॉल एच गहराई पे हमने एक यहाँ पर एक छोटा सा होल कर दिया था। एक सेकंड ज़रा, एक कॉल आ गई। उसमें उसको हमने उसमें फ्लाइट मोड लगाया नहीं था। इसमें ऑक्सीजन केसेस बहुत आ रहे हैं ना, मतलब जो लॉक लॉकडाउन में खूब आराम किए हैं ना स्टूडेंट, अब एकदम से निकल के बाहर आए, सर कहाँ, सर कहाँ, सर सर दौड़े दौड़े भाग रहे हैं। मतलब आप सबको पढ़ना और सबको कोर्स पूरा करना है, <clears throat> तुम भी उसी में हो, तुम तो थोड़ा जल्दी आ गए हो। ये जो जिस दिन आप ऑफ करते हो ना, कभी कभी ऑफ कर, जब नहीं नहीं स्कूल पे रिलाई करना चाहिए, ये रिलाई करना चाहिए, लेकिन जो एलेवन ट्वेल्थ होता है ना उसमें भैया कहीं ना कहीं जो है हेल्प लेनी पड़ती है, वो सबको लेनी पड़ती है। खैर देखते हैं, तो जैसे यहाँ से लिक्विड बाहर निकला वैसे उसकी वेलोसिटी क्या थी, वी थी, और प्रेशर उस पर भी पी था। तो मैंने क्या किया, यहाँ से यहाँ पर बर्नौली थ्योरम लगा दिया था, याद है पिछले वाले टॉपिक में। तो by Bernoulli's theorem तो ये प्रेशर कितना हो गया ऊपर, पी, और वेलोसिटी क्या है जीरो, और plus rho g H capital H, क्योंकि ये ग्राउंड पे रखी है टंकी और एच हमने मान ली है, capital H is equal to, जब जैसे बाहर निकला वहाँ प्रेशर पी और वेलोसिटी उसकी rho V, half rho V square, और रो जी और एच यहाँ क्या होगा, एच माइनस एच, क्योंकि ये आप ग्राउंड यहाँ से हाइट लोगे ना, एच माइनस एच। तो ये पी पी कट गया, तो इसको खोलेंगे तो क्या आएगा, rho g capital H is equal to half rho V square plus rho g capital H minus rho g small h. ये रो जी एच कट गया तो वी की वैल्यू आ जाएगी under root two g H. तो बताया गया कि अगर फ्रीली किसी बॉडी को हम फेंकते हैं यहाँ पर तो उसकी जो वेलोसिटी वो गेन करता है वही वेलोसिटी ऑफ एफ्लक्स इसमें होता है। तो लिखिएगा the velocity of efflux, velocity of efflux of liquid from an orifice, velocity of efflux of the liquid from an orifice, मतलब ये जो होल होता है उसको ओरिफाइस कहते हैं। Orifice is equal to that velocity, is equal to that velocity which the liquid acquires, which the liquid acquires in, हाँ, in, in falling freely from the free surface of the liquid up to the orifice. ये हमने लिखवाया भी था पहले आपको, ठीक है। अब ज़रा समझिएगा, इतना तो वहाँ पर भी हम करा चुके थे, अब ज़रा थोड़ा सा इसमें <clears throat> और आगे चल रहे हैं। देखो ध्यान से, सावधान। जैसे लिक्विड यहाँ से निकला वैसे वो यहाँ आकर के गिर गया होगा, यानी ए पॉइंट से निकला और बी पॉइंट पे आके गिर गया, ठीक है, और यहाँ से एक्स डिस्टेंस पे गिरा। देखिए जब वो निकला था, जैसे निकला था उसमें वर्टिकल वेलोसिटी नहीं थी, हॉरिजॉन्टल थी, ठीक है। और वर्टिकल हाइट कितनी कवर की है, capital H minus small H. तो मैं मान लेता हूं कि यहां से यहां तक उसको टाइम टी लगा, तो पहले उसका वर्टिकल मोशन लेंगे। तो for the vertical motion of liquid, for the vertical motion of liquid कहाँ से कहाँ तक, from A to A to B. तो देखिए, तो वेलोसिटी तो जीरो होगी उसकी, तो s बराबर s बोले तो height h minus s is equal to half g t square. तो उसको टाइम कितना लगा, two h minus h upon g under root, इतना तो उसको टाइम लगा यहाँ से यहाँ तक आने में। ठीक है, कितनी डिस्टेंस कवर की, तो डिस्टेंस के लिए कौन सा मोशन लेंगे, हॉरिजेंटल। तो for the horizontal motion of liquid from A to B, horizontal में देखो वेलोसिटी यहाँ v लिखी जाएगी क्योंकि हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी है, तो distance is equal to velocity into time. तो v तो अभी निकाल चुके हैं under root two g h, two g small h, और टाइम निकाल, निकाल लिया under root two h minus h upon g. तो टू बाहर हो गया, जी कैंसिल हो गया, under root h into h minus h, ये आपका एक्स निकल आया। आपको कैलकुलस पढ़ा दी गई, डिफ्रेंसिएशन नहीं पढ़ाया गया, हो गया। अब देखिए बॉडी मैक्सिमम रेंज, बॉडी न कहें लिक्विड कहें, लिक्विड मैक्सिमम रेंज पे गिरने के लिए ज़रूरी है कि ये रूट की जो अंदर की चीज़ है वो मैक्सिमम होनी चाहिए। ठीक है, अब यहाँ।